Hi, I am Sudarshan Gupta, Government Excellence Higher Secondary School number one, Shivpuri. आज हम देखेंगे properties of inverse trigonometric function.
आज प्रॉपर्टी थर्ड में पहली property sine inverse x plus cos inverse x equal pi by two. इसमें x बिलोंग करेगा माइनस वन से plus one. Second tan inverse x plus cot inverse x equal pi by two. इसमें x बिलोंग करेगा real number. Third cosec inverse x plus sec inverse x equal pi by two. इसमें mod x greater than equal to one. अब फर्स्ट है sine inverse x plus cos inverse x, इसको हम प्रूव करेंगे इक्वल पाई बाय टू। इसके लिए हम मान लेंगे let sine inverse x equal theta. इससे हम x की वैल्यू निकालेंगे तो साइन इधर चला जाएगा तो x की वैल्यू आएगी साइन थीटा, और इस साइन थीटा को हम कॉस में कन्वर्ट कर लेंगे तो साइन थीटा कॉस में कन्वर्ट होगा कॉस 90 माइनस थीटा, क्योंकि cos 90 minus theta sine theta होता है। इससे cos inverse x pi by two minus theta आ जाएगा, क्योंकि हम कॉस को इधर ट्रांसफ़र कर दिया तो cos inverse x equal pi by two minus theta. अब cos inverse x equal pi by two minus theta, theta की जगह पे हम साइन इनवर्स एक्स इक्वल जो थीटा था उससे वैल्यू लिख लेंगे थीटा की, तो आ जाएगा sine inverse x. Sine inverse x को ट्रांसफ़र कर देंगे तो हो जाएगा sine inverse x plus cos inverse x equal pi by two. इस प्रकार से ये हमारी प्रॉपर्टी प्रूफ हो जाती है, sine inverse x plus cos inverse x equal pi by two. इसी प्रकार हम सेकंड वाली प्रॉपर्टी प्रूव कर सकते हैं, वो है tan inverse x plus Cot inverse x equal pi by two. इसको सिद्ध करने के लिए वही पुराना तरीका, हम क्या करेंगे, टेन इनवर्स एक्स को थीटा मान लेंगे। तो let tan inverse x equal theta. इससे हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी टेन थीटा। वही टेन को फिर से हमें कॉट में कन्वर्ट करना है तो वो नाइन्टी माइनस थीटा से हम कॉट में बदल देंगे तो हो जाएगा कॉट नाइन्टी माइनस थीटा, यानी pi by two minus theta. फिर कॉट को हम इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो कॉट उधर जाके कॉट इनवर्स एक्स हो जाएगा, तो cot inverse x equal pi by two minus theta. अब हम कॉट इनवर्स एक्स और जो थीटा है उसको इधर ट्रांसफ़र कर देंगे तो माइनस का था वो प्लस का हो जाएगा और इक्वल में रहेगा पाई बाई टू। इसमें थीटा की जगह पे हम टेन इनवर्स एक्स लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा cot inverse x plus tan inverse x equal pi by two. इस प्रकार से ये वाली हमारी प्रॉपर्टी भी प्रूफ हो जाती है कि tan inverse x plus cot inverse x equal pi by two. इसमें बस ये ध्यान रहे कि एक्स दोनों में होना चाहिए, यानी दोनों में वैल्यू सेम हो, tan inverse x plus cot inverse x. जैसे tan inverse five plus cot inverse five तो वो भी पाई बाई टू हो जाएगा, tan inverse three by two plus cot inverse three by two वो भी पाई बाई टू हो जाएगा। इसी प्रकार हम सिद्ध कर सकते हैं जो लास्ट थी तीसरी प्रॉपर्टी है उसको हम सिद्ध कर सकते हैं। कौन सी है वो है cosec inverse x plus sec inverse x equal pi by two. इस प्रकार से हम सभी प्रॉपर्टी।